अरे अरे ये क्या विखनी हर्ता गडेश में आहे नटखट गडेशा और साथ ही लाए है खूल सारी शरारते लेकिन आचानक आजाता है अफरा तफ्री का महौल वो कैसे आई आपको दिखाते हैं अटकट गडेशा आए हैं साथ में एक से बढ़कर एक शरारते भी लाए हैं एकिये कैसे आज कैलाश परवत पर अफरा तफ्री का माहौल है माता भाग रही हैं सारे सेवादार भी हैरान परेशान है गंदी महराज महादेव के सामने हाथ जोड़े खड़े हैं हमें तो कुछ समझ नहीं आ रहा है आए सिधा चलते हैं माता पारवती के पास और उन्हीं से पूछते हैं कि आज आखिर यहां क्या हो रहा है पारवती माता आज गनेशा को एक बड़ी सीख देने वाली है लेकिन उससे पहले ही कुछ ऐसा हो जाता है जिसकी वज़ा से गनेश के प्राण संकट में आ जाएंगे यहां तो गनेश के प्राण ही संकट में आ गए है वैसे आज गनेश जी ने महादेव का चांद भी कहीं चुपा दिया है जिसकी वज़ा से नंदी और बाकी गन काफी क्रोधित भी है महीं दूसरी और माता पार्वती भी आज गनेश को खूब डाट फटकार लगाने वाली है नन्हे से गनेश और इतनी सारी बड़ी बड़ी शरारते माता पार्वती की मुश्किले कम नहीं है ओन स्क्रीन जहां गनेश ने माता पार्वती की नाक में दम किया हुआ है वहीं दूसरी और ओफ स्क्रीन माता पार्वती अपनी हैवी ड्रेस से परेचान है तो इस बारे में अकांशा क्या कहना चाहती है आप बिल्कुल सही कहा कांचा भगवान बनना इतना आसान भी नहीं है और उस पर से गणेश जैसे नटखट बच्चे को संभालने की जिम्मेदारी चलिए आप संभाल दिए अपने शरार्ती और नटखट गणेश को हम तो चलते हैं